नमस्कार दोस्तों, Harshit Dwivedi Education में आपका स्वागत है। मेरा नाम है विनीत सागर। आज है सितंबर 2, Tibetan Democracy Day. दुनिया भर में जितने Tibetans एग्जाइल में रहते हैं, बेसिकली चाइनीज इन्वेशन के बाद जितने Tibetans तिब्बत छोड़ के गए थे वो दुनिया के अलग-अलग पार्ट्स में रहते हैं दोस्तों। आज के हिसाब से करीब 1 लाख टिबेटन रेफ्यूजीज है अराउंड द वर्ल्ड। तो आज इस वीडियो में Tibetan Democracy Day का ओरिजिन हम डिस्कस करेंगे, साथ-साथ में तिब्बत को किस तरह गवर्न किया जाता है वो भी हम डिस्कस करेंगे। वैसे तिब्बत अभी के हिसाब से चाइना का एक पार्ट है दोस्तों, पर टिबेटियंस जो है एक अलग गवर्नमेंट चलाता है इंडिया में बैठ के, बेसिकली धर्मशाला में दलाई लामा रहते हैं। वैसे टिबेटन गवर्नमेंट इन एक्सेल का ऑफिशियल नेम है सेंट्रल टिबेटन एडमिनिस्ट्रेशन, CTA बोलते हैं। इस CTA का करंट प्रेसिडेंट पेनपा ज़ेरिंग है। तो पूरी बैकग्राउंड समझने की कोशिश करेंगे। वैसे आप सबको पता होगा Tibet People's Republic of China का कंट्रोल में आया था अक्टूबर 1951 को, जब government of Tibet 17 point agreement sign किया था अंडर चाइनीज प्रेशर। वैसे ये एग्रीमेंट साइन करने से पहले, मतलब चाइनीज कंट्रोल में आने से पहले तिब्बत काफी रेसिस्ट किए थे, पर आप सबको पता है चाइना उस टाइम पर काफी पावरफुल था और एक मिलिट्री कॉन्फ्लिक्ट भी हुआ था चाइना और तिब्बत के बीच में in the Chamdo area of western Kham in October 1950। इसके बाद तिब्बत को सरेंडर करना पड़ा। इन सीरीज ऑफ इवेंट्स को China peaceful liberation of Tibet बोलते हैं दोस्तों, but central Tibetan administration and the Tibetan diaspora around the world इसे चाइनीज इन्वेशन ऑफ तिब्बत बोलते हैं। तो जब तिब्बत पूरा चाइनीज कंट्रोल में आया था तब तिब्बत के स्पिरिचुअल लीडर दलाई लामा तिब्बत छोड़ के इंडिया आए थे। तब government of India under prime minister Jawaharlal Nehru Dalai Lama को इंडिया में असाइलम दिया, बेसिकली धर्मशाला इन हिमाचल प्रदेश में। तो सितंबर 2 को उन्होंने Tibetan government in exile inaugurate किया धर्मशाला में। तो इसलिए हर साल सितंबर 2 को दुनिया भर में जितने टिबेटन रेफ्यूजीज है वो दलाई लामा के फोटो के नीचे ट्रेडिशनल ड्रेस चुपा पहन के Tibetan Democracy Day सेलिब्रेट करते हैं। वैसे इस साल sixty second anniversary of Tibetan Democracy Day है दोस्तों। तो इस डे को टिबेटन कम्युनिटी मांगस्टो डूचन बोलते हैं। मांगस्टो का मतलब होता है डेमोक्रेसी, डूचन मतलब होता है ओकेशन। तो ये basically Tibetan democratic system in exile का इंसेप्शन को मार्क करते हैं। Now development of the Tibetan democratic system के बारे में डिस्कस करेंगे। सितंबर 2 1960 को first elected representatives of the Tibetan parliament in exile oath लिए थे बोध गया में to inaugurate the Tibetan democratic system. जैसे मैंने आपको बोला था 1959 में दलाई लामा इंडिया पहुंचे थे। एक साल बाद सितंबर 2 1960 को इन्होंने Tibetan parliament in exile inaugurate किए थे। 1963 में Dalai Lama enacted the Tibetan constitution based on the ideals of democracy and universal values. तो देखिए एक साल बाद उन्होंने टिबेटन कॉन्स्टिट्यूशन भी एनैक्ट किया इसके बाद फर्स्ट वीमेन रिप्रेजेंटेटिव्स को भी इलेक्ट किया। 1975 में Kashag, the apex body of CTA, declared September 2 as the founding day of Tibetan democracy. तो देखिए 1975 को apex body of Central Tibetan Administration that is Kashag ये डिक्लेयर किया कि September 2 founding day of Tibetan democracy है। फिर 1991 में Charter of the Tibetans in Exile adopt किया गया। अगले साल टिबेटन सुप्रीम जस्टिस कमीशन भी एस्टेब्लिश किया गया। तो कहने का मतलब यह है दोस्तों, जैसे एक इंडिपेंडेंट कंट्री का गवर्नेंस सिस्टम होना चाहिए, उसी लाइन पे इन्होंने भी अपना एक गवर्नेंस सिस्टम एस्टेब्लिश किया, जैसे कि कॉन्स्टिट्यूशन एनैक्ट किया, supreme justice commission that is judiciary भी एस्टेब्लिश किया। टिबेटन पीपल का पॉलिटिकल एंड कल्चरल लैंडस्केप में एक मेजर शिफ्ट तब नजर आया जब दलाई लामा अपना सेमी रिटायरमेंट अनाउंस किए। उन्होंने executive head of the CTA को इलेक्ट करने के लिए बोला। सीटीए मतलब सेंट्रल टिबेटन एडमिनिस्ट्रेशन। वैसे executive head of the CTA को कालोन ट्रिपा भी बोलते हैं। नाउ ये सेमी रिटायरमेंट का मतलब यह है दोस्तों, वो ऐसे स्पिरिचुअल हेड रहेंगे, ऐसे मेंटर रहेंगे, पर बाकी एडमिनिस्ट्रेशन वगैरह के लिए एक एग्जीक्यूटिव हेड होना चाहिए। फिर एक डिकेड बाद दैट इज 2011 में हिज होलीनेस दलाई लामा अपने पूरे पॉलिटिकल एंड एग्जीक्यूटिव पावर सिक्योंग को हैंड ओवर किया। सिक्योंग मतलब एक पोजीशन है, किसी का नाम नहीं है। सेंट्रल टिबेटन एडमिनिस्ट्रेशन के प्रेसिडेंट को सिक्योंग बोलते हैं। Now Tibetan government in exile that is Central Tibetan Administration काम कैसे करते हैं? आप सबको पता होगा सेंट्रल टिबेटन एडमिनिस्ट्रेशन का हेडक्वार्टर्स धर्मशाला हिमाचल प्रदेश में है और जितने कंट्रीज में टिबेटन सेटलमेंट है दोस्तों, उधर सेंट्रल टिबेटन एडमिनिस्ट्रेशन का एक ब्रांच ऑफिस है। अभी सेंट्रल टिबेटन एडमिनिस्ट्रेशन का प्रेसिडेंट है पेनपा ज़ेरिंग। सीटीए सात डिपार्टमेंट्स चलाते हैं दोस्तों, religion and culture, home, finance, education, security, information and international relations and health. और प्रेसिडेंट को हर पांच साल में डायरेक्टली इलेक्ट करते हैं। सीटीए का हाईएस्ट लेजिस्लेटिव बॉडी है Tibetan parliament in exile. Total 45 members है। 10 रिप्रेजेंटेटिव्स को each of the traditional provinces में से इलेक्ट करते हैं, Ü-Tsang, Dotoi and Dhomi. Two from each of the four schools of Tibetan Buddhism. Tibetan Buddhism के फोर स्कूल्स कौन कौन से दोस्तों? एनिग्मा, कग्यू, साकिया एंड गेलुग। तो इन चार स्कूल से दो दो representatives, two representing each of the Tibetan communities in North America and Europe. तो देखिए नॉर्थ अमेरिका एंड यूरोप में जो टिबेटन कम्युनिटीज है उनके भी रिप्रेजेंटेटिव्स है टिबेटन पार्लियामेंट इन एग्जाइल में, and one each from Australasia and Asia.
ऑस्ट्रेलेशिया से एक है, एशिया से, एशिया मतलब इंडिया, नेपाल एंड भूटान को छोड़ के बाकी जितने कंट्रीज में टिबेटन कम्युनिटी है उनमें से भी एक एक। Now government of India की ऑफिशियल पॉलिसी क्या है सेंट्रल टिबेटन एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ? देखिए, as far as India is concern, Dalai Lama एक रिवर्ड रिलीजियस लीडर है, हमारा ऑनर्ड गेस्ट है, पर टिबेटन्स का पॉलिटिकल एक्टिविटीज को हम एंकरेज नहीं करते हैं। India does not recognise any separate government of Tibet functioning in India. देखिए, दलाई लामा को हमने इधर असाइलम दिया है, वो इधर बैठ के तिब्बत गवर्नमेंट इन एग्जाइल भी चलाते हैं, ठीक है, पर हमने कोई सेपरेट गवर्नमेंट ऑफ तिब्बत को अभी तक ऑफिशियली रिकॉग्नाइज नहीं किया है। ऑफिशियली रिकॉग्नाइज करने से और भी इंप्लीकेशंस हो सकते हैं दोस्तों। वैसे आपको पता होगा तिब्बत वन चाइना पॉलिसी के अंडर चाइना का पार्ट है। वैसे हमने दलाई लामा को धर्मशाला में असाइलम दिया है, ये भी चाइना को अच्छा नहीं लगता। चाइना ने कई बार स्टेटमेंट्स इश्यू किया है इसके अगेंस्ट। इंडिया बेसिकली इधर बैलेंस कर रहा है दोस्तों। इंडिया किसी भी तरह का टिबेटन पॉलिटिकल एक्टिविटीज को एंकरेज नहीं करते हैं, टिबेटन गवर्नमेंट इन एग्जाइल को रिकॉग्नाइज भी नहीं किया है। एट द सेम टाइम हमने उन्हें इधर रहने दिया है। अगर वो टिबेटन गवर्नमेंट इन एग्जाइल चला रहा है तो हम उसे रोक नहीं रहे हैं। ये सेंट्रल टिबेटन एडमिनिस्ट्रेशन तो सालों से इंडिया में चल रहा है, हम उसे एंकरेज नहीं करते हैं, एट द सेम टाइम रोकते भी नहीं है। वैसे 2018 में Tibetan leadership in India 60 years in exile of the Dalai Lama celebrate किए थे और वेरियस इंडियन डिग्नेटरीज को उस सेलिब्रेशंस में बुलाए भी थे। But that time government of India सारे senior leaders and government functionaries को एक नोट इशू किया था to stay away from events planned, मतलब जितने भी इवेंट्स प्लान्ड है उसमें आपको पार्टिसिपेट नहीं करना है, क्योंकि पार्टिसिपेट करने से ऐसे हो जाएगा दोस्तों हम उस गवर्नमेंट को ऑफिशियली रिकॉग्नाइज कर रहे हैं। वैसे 2014 में प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी का स्वेरिंग इन सेरेमनी में सीटीए का then president Lobsang Sangay को इन्वाइट किए थे और वो अटेंड भी किए थे। Now what kind of relationship does the CTA have with other countries? देखिए सीटीए का इंडिया के साथ जो रिलेशन है, इंडिया की पॉलिसी क्या है वो मैंने आपको बता दिया। नाउ दूसरे कंट्री है दोस्तों जो टिबेटन इश्यूज को सपोर्ट करते हैं, सीटीए को भी सपोर्ट करते हैं, वो है United States of America. The US is the only government in the world which is politically upfront in supporting the Tibetan issue. अब देखिए दोस्तों, यूएस का सपोर्ट का पीछे और एक कारण है, यूएस और चाइना के बीच में प्रॉब्लम है, है कि नहीं? तो चाइना के अगेंस्ट जो भी आएंगे उनको तो यूएस सपोर्ट करना ही करना है। जैसे कि यूएस अब ताइवान को सपोर्ट कर रहा है, अपना स्पीकर को भी भेज दिया था उधर। वैसे यूएसए का दो पॉलिसीज भी है दोस्तों तिब्बत के लिए, Tibet policy act 2002, Tibet policy and support act 2020, और एक स्पेशल कोऑर्डिनेटर भी अपॉइंट किया है यूएसए तिब्बत के लिए।
तो दोस्तों that's it. कुल मिला के यह है दोस्तों, भले गवर्नमेंट ऑफ इंडिया सीटीए को ऑफिशियली रिकॉग्नाइज नहीं किया है, तभी हम अभी तक उन्हें परेशान तो नहीं किया है। इसलिए सीटीए का करंट प्रेसिडेंट पेनपा ज़ेरिंग का कहना यह है दोस्तों, ये तो इंडिया के ऊपर है कि हमें रिकॉग्निशन देना है या नहीं देना है। फिर भी हम इंडिया के लिए थैंकफुल है क्योंकि पिछले 60 साल से गवर्नमेंट ऑफ इंडिया हमें जो सपोर्ट दिया है। So thank you for watching, bye bye, have an.